दोस्तों आप सबने एक कहावत सुनी होगी कि सुख के सब साथी दुख में न कोई देखे जहां तक राय का सवाल है मेरा और पपो जी का राजनीती करियर अलग अलग है और हम लोग काफी मदभेद भी हैं हम दोनों के बीच में और अभी पिछले देर दो सालों से तो हम अलग-अलग ही रह रहे हैं और जो भी उनका बयान है उससे मेरा या हमारे बच्चों का कोई भी उससे कोई लेना देना नहीं है जहां तक जो चल रहा है उसका तो मैं यही कहूंगे कि यह तो लौ अन ओर्डर का मामला है सरकाय का मामला है उनको देखना चाहिए जो बयान चल रहे है उससे मेरा और मेरे परिवार कोई लेना देना नहीं आज देखी कि उनकी धरम पतनी रंजिता रंजन जी नहीं खुद दुख की घड़ी में पपो यादव जी को सीरे से खारिश कर दिये हैं और बोल दिये कि वो क्या बोलते हैं वो जाने उनके बयान से मैं और मेरे बच्चों का कोई लेना देना नहीं है दरसल लॉरेंस बिशनोई वा पपो यादव मामले में एक नया मोर सामने निकल कर आया है हाली में एक इंटर्वियू के दोरान कॉंग्रेस की राजसवा सांसद वा पपो यादव जी की धरम पतनी रंजीता रंजन ने कहा कि हमारे और पपो यादव जी पोर्निया के जो वर्तमान में लोगसवा सांसद हैं उनसे बहुत ही मदभेव है हम डेर दो साल से एक दूसरे से दूर रह रहे हैं जो आरोप परती आरोप का दौर चल रहा है उससे हमारे और हमारे बच्चों से कोई लेना देना नहीं आपको क्या लगता है इस समय रंजिता रंजन जी को पपो जी का साथ देना चाहिए था या नहीं पहले आप इस वीडियो को पूरा देखिए सुनिए फिर कमेंट में जाकर अपना राय अपनी परती किरिया लिखिए कि इस घटना को आप किस तरह से देखते हैं ख़वर सामने ये भी निकल कर आ रहा है कि दोनों के बीच तालाक हो जाएगी जहां तक राय का सवाल है मेरा और पपो जी का राजनिती करियर अलग अलग है और हम लोग काफी मदभेद भी है हम दोनों के बीच में और अभी पिछले देर दो सालों से तो हम अलग-अलग ही रह रह है और जो भी उनका बयान है उससे मेरा या हमारे बच्चों का कोई भी उससे कोई लेना देना नहीं है जहां तक जो चल रहा है उसका तो मैं यही कहोंगे कि यह तो लोग अन ओर्डर का मामला है सरकाय का मामला है उनको देखना चाहिए जो बयान चल रहे हैं उससे मेरा और मेरे परिवार का कोई लेना देना नहीं अपने करियर और अपने वयवसाय को दें एक नई उडान बैंगलोर आईटी सॉल्यूशन के साथ फायदे कम होका पायें और कम बजट में बहतरीन कम्पीटर और लैप्टॉपस अपने घर ले जाएं तो स्टार कम्पीटर चले आएं और सबसे कम कीमत पर अच्छे लैप्टॉप को अपना बनाएं स्टार कम्पीटर